नमस्कार, Apka Akhbar के YouTube चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रदीप सिंह। आज रविवार है, रविवार स्पेशल का दिन है। आज थोड़ी पुरानी बात करेंगे जनता पार्टी की। जनता पार्टी एक विशेष परिस्थिति में बनी हुई पार्टी थी जिसको देश के लोगों का ज़बरदस्त समर्थन मिला। इमरजेंसी के खिलाफ, IndiraGandhi के खिलाफ, कांग्रेस के खिलाफ लोगों ने दिल खोलकर समर्थन दिया। बल्कि पार्टी कार्यकर्ता पीछे हो गए थे। उस समय मतदाता और जनता जो है पार्टी कार्यकर्ता के रूप में काम करने लगी थी। उस समय जो नेता थे जनता पार्टी में, जो बड़े शीर्ष पर जो नेता थे, वो दूर से देखने पर, और आज भी बहुत से लोगों को दूर से देखने पर बहुत बड़े बड़े महान लगते हैं, लेकिन उनके करीब जाइए तो पता चलता है कि कितने छोटे मन के लोग थे। दरअसल जनता पार्टी नहीं चल पाई, उसका कारण ही यही था। उसका कारण था इन बड़े नेताओं की महत्वाकांक्षा। महत्वाकांक्षा भी जो है, मैं उसको थोड़ा अलग रख देना चाहिए। इन बड़े नेताओं का छोटा मन, जिस तरह के झगड़ों में ये छोटे-छोटे लगे हुए थे, उनमें से कहीं भी नज़र नहीं आता था कि इनके पास कोई देश के लिए व्यापक दृष्टि है, कोई विजन है देश को लेकर। कुछ नहीं, अपना इत, इतने पेटी पॉलिटिक्स में उलझे हुए थे। आपको कुछ उदाहरण बताऊंगा, इस वो किस्सा भी बताऊंगा कि IndiraGandhi की गिरफ्तारी कैसे हुई, क्यों हुई। तो पार्टी बनी थी जेपी और आचार्य कृपलानी के दबाव में। अगर जनता पार्टी बन नहीं पाती कि अगर जेपी ने अल्टीमेटम नहीं दिया होता कि अगर सब लोग एक नहीं होंगे तो मैं आप लोगों से समर्थन विड्रॉ कर लूँगा, आप लोगों के साथ नहीं रहूँगा। तो इस तरह से जेपी ने पार्टी तो बनवा दी। दुनिया की पहली पार्टी बनी जो सत्ता में पहले आई, पार्टी का गठन औपचारिक रूप से उसके बाद हुआ। चूँकि समय बहुत कम था, इमरजेंसी हटने की घोषणा हुई, चुनाव की घोषणा हुई, तो नए सिंबल पर विचार करने या लेने का समय कम था। तो भारतीय लोक दल जो चौधरी CharanSingh की पार्टी थी, उसका सिंबल जो हलधर था, उसको जनता पार्टी ने अपना सिंबल बना लिया। अब लोकसभा चुनाव जीत गए, सरकार बन गई, ChandraShekhar पार्टी के अध्यक्ष बन गए। ChandraShekhar जो है सरकार में नहीं गए, सरकार में उनका नाम था मंत्रिमंडल में, मोरारजी ने रखा था, लेकिन ChandraShekhar जो है मंत्री नहीं बने और उन्होंने अपने एक साथी के समर्थन में अपना नाम विड्रॉ कर लिया। राजनीति में ऐसा बड़ा रेयर देखने को मिलता है। लेकिन वो ChandraShekhar के अध्यक्ष बनने और, और मंत्रिमंडल में न जाने का किस्सा फिर कभी। आज बात जनता पार्टी की है। तो जब पार्टी जो है लोकसभा का चुनाव जीत गई और फिर विधानसभा चुनाव की बारी आई। विधानसभा चुनाव के लिए जनता पार्टी ने नौ राज्यों में विधानसभा भंग कर दी। अब इनमें से ज़्यादातर शायद एक को राज्य को छोड़कर बाकी राज्यों की स्थिति ये थी कि इनका चुनाव हुआ था 1972 में, पाँच साल के लिए। सतहत्तर में चुनाव विधानसभा का होना चाहिए था, लेकिन इमरजेंसी के दौरान IndiraGandhi ने विधानसभा और लोकसभा का कार्यकाल एक एक साल बढ़ा दिया था। तो सवाल था कि इनका चुनाव हो कि नहीं, क्योंकि जो संविधान संशोधन हुआ है उसके मुताबिक तो जो है एक साल और कार्यकाल था, लेकिन जनता पार्टी ने उस संविधान संशोधन को पलट दिया था। तो एक एक ऊहापोह की स्थिति थी, तो इसलिए हुआ कि बजाय सीधे अगर चुनाव कराने में जाएँ तो हो सकता है चैलेंज हो जाए अदालत में, तो इसलिए भंग कर दिया गया इन विधानसभाओं को। अब टिकट बंटवारे की बात आई, मामला सबसे बड़ा मामला था उत्तर प्रदेश का। चौधरी CharanSingh सबसे प्रभावी नेता, सबसे बड़े नेता उत्तर प्रदेश के, इसलिए ChandraShekhar जी ने उनको जिम्मा सौंप दिया टिकट वितरण का। उन्होंने सूची बनाई और सूची बनाई ऐसी कि सब कुछ अपने कंट्रोल में रहे। उन्होंने जनसंघ से मिलकर बंटवारा कर लिया और उन्होंने जो आपको संख्या बताऊंगा तो सुन के बड़ा आश्चर्य होगा, उन्होंने बीएलडी के कोटे में 250 सीटें रखी, 150 सीटें जनसंघ को दे दी और उस समय 425 सीटें थीं उत्तर प्रदेश विधानसभा की, सिर्फ 25 सीटें बाकी घटकों के लिए छोड़ा। अब ये ये सूची देखकर ChandraShekhar का माथा ठनक गया। उन्होंने कहा इस तरह से तो जो है बड़ा अन्याय होगा बाकी लोगों के साथ। तो उन्होंने चौधरी CharanSingh से बात करने की कोशिश की, समझाने की कोशिश की कि ऐसा मत कीजिए। तो चौधरी CharanSingh का जवाब था, प्रधान जी मैंने ये पूरी सूची बड़ी मेहनत करके बहुत सोच विचार के बनाई है, इसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा। ChandraShekhar फिर मधु लिमये के पास गए, मधु लिमये को लेकर CharanSingh के पास आए कि समझाइए इनको। मधु लिमये की भी सुनने को तैयार नहीं हुए CharanSingh. उसके बाद ChandraShekhar ने कहा कि इस तरह से तो नहीं चलेगा। उन्होंने एक कमेटी बना दी जिसमें बाबू बनारसी दास, हेमवती नंदन बहुगुणा, नानाजी देशमुख, मधु लिमये और कुछ और नेताओं को मिलाकर कमेटी बनाई और वो लिस्ट दे दी कि इसको ठीक कीजिए। इन लोगों ने पूरी मेहनत की, सा, सारे जो है परम्यूटेशन कम्बिनेशन देखे और सभी घटकों का ख्याल रखते हुए सूची तैयार की। सूची में छियासी नाम बदल दिए गए, 86। सूची चौधरी CharanSingh के पास गई, उन्होंने कहा कि मैं तो मानता ही नहीं इसको। और उन्होंने इतना ही नहीं किया, उसके बाद उन्होंने तुरंत जो है चुनाव आयोग को चिट्ठी लिख दी, मेरी पार्टी का जो सिंबल हलधर है वो जनता पार्टी को न दिया जाए। अब चुनाव आयोग का जो है पत्र आया, उन्होंने संपर्क किया जनता पार्टी से, मुख्यालय में उनके कहा कि भाई कल शाम तक का समय है, या तो चौधरी CharanSingh अपनी चिट्ठी विड्रॉ कर लें, नहीं तो हम आपको नया सिंबल अलॉट करेंगे। अब ये बड़ा नया संकट आ गया था। इसका पता चलते ही रवि रे जो पुराने समाजवादी थे, जनता पार्टी के वरिष्ठ नेताओं में थे, वो गए चौधरी CharanSingh से मिलने कि आप विड्रॉ कर लीजिए चिट्ठी, उन्होंने मना कर दिया। फिर रवि रे गए ChandraShekhar के पास। ChandraShekhar फिर गए चौधरी CharanSingh के पास कि आप इस तरह से मत कीजिए, केवल तीन दिन बचा है नॉमिनेशन जो है फाइल करने के लिए लोगों के पास, अगर सिंबल अलॉट नहीं होंगे तो लोग चुनाव नहीं लड़ पाएंगे। चौधरी CharanSingh ने कहा कुछ भी हो मैं ये चिट्ठी विड्रॉ नहीं करूंगा। तो ChandraShekhar तो ChandraShekhar, उन्होंने कहा कि कल दिन में बैठक है राष्ट्रीय कार्यकारिणी की पार्टी की, उसमें आप आ जाइएगा, उसमें न, पार्टी के नए सिंबल पर विचार होगा, अगर तब तक आपने ये चिट्ठी वापस नहीं ली। चौधरी CharanSingh ने कुछ देर बाद किसी को भेजा और चुनाव आयोग से वो चिट्ठी वापस मंगवा ली। इस तरह से तो सिंबल जो है विधानसभा चुनाव के लिए पार्टी का बना रहा। आप इससे अंदाज़ा लगा लीजिए। और छोटी-छोटी बातें देखिए। एक दिन चौधरी CharanSingh के यहाँ से फ़ोन आया ChandraShekhar को, उनके एक आदमी ने बताया कि जो है चौधरी साहब बड़े नाराज़ हैं, बड़े दुखी हैं। तो उन्होंने पूछा क्या हो गया है? तो बताया कि प्रधानमंत्री ने मना कर दिया है कि चौधरी CharanSingh अपने साथ यात्रा में डॉक्टर को लेकर नहीं चल सकते। अब ChandraShekhar को इस पर विश्वास नहीं हुआ कि ऐसा कैसे हो सकता है। वो गए मोरारजी के पास। मोरारजी से कहा कि भाई ऐसा ऐसा सुन रहे हैं कि या सही, क्या ये सही है? मोरारजी ने कहा बिल्कुल सही है, जब मैं डॉक्टर लेकर नहीं चलता तो चौधरी CharanSingh को कैसे इसकी परमिशन मिल सकती है? ChandraShekhar ने कहा कि मोरारजी भाई, चौधरी CharanSingh को हृदय की बीमारी है, आपको कोई बीमारी नहीं है, तो आपको डॉक्टर लेकर चलने की ज़रूरत नहीं है। अब, अब आप सोचिए कि कल्पना भी कर सकते हैं कि कोई प्रधानमंत्री अपने गृह मंत्री के बारे में जो, जो जिसको जो है हार्ट की प्रॉब्लम हो उसके साथ इस तरह का व्यवहार कर सकता है। ये स्तर था इन लोगों का। अब पार्टी में ये बड़ी चर्चा थी कि IndiraGandhi को सबक सिखाया जाना चाहिए। ChandraShekhar को इमरजेंसी में सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में रखा गया था। इसके बावजूद वो इस पक्ष में नहीं थे कि कोई बदले की कार्रवाई हो। उनका कहना था कि जनता ने बहुत बड़ा सबक सिखाया, बहुत बड़ी सज़ा दी है सत्ता से बाहर करके और इस तरह से चुनाव हरवा कर IndiraGandhi को। अब कोई जो है वेंडेटा की पॉलिटिक्स नहीं चलनी चाहिए, वरना इसका नुकसान होगा। लेकिन मोरारजी भाई, चौधरी CharanSingh, जॉर्ज फर्नांडिस और कुछ और नेता थे जो चाहते थे कि नहीं, IndiraGandhi के खिलाफ कुछ न कुछ होना चाहिए। शाह कमीशन का के गठन के पक्ष में नहीं थे ChandraShekhar, लेकिन वो उनको बताए बिना, उनको उनसे पूछे बिना गठन कर दिया गया। अब ये, ये सब जो मैं बातें बता रहा हूँ, ये, अ, राज्यसभा के जो उपसभापति हैं हरिवंश, उनकी किताब है।
आपको ये किताब दिखाता हूँ। ये किताब है ChandraShekhar the last icon of ideological politics, Harivansh and Ravi Dutt Vajpayee. इनकी किताब है, अभी हाल ही में आई है। आपको याद होगा कि इसके बारे में प्रधानमंत्री ने बड़ी प्रशंसा की थी इस किताब की। इसके बारे में इसके बहुत सारे उदाहरण देते हुए जो है उन्होंने जिक्र किया था एक कार्यक्रम में, ChandraShekhar जी पर कार्यक्रम था उसमें। तो उस किताब में आगे लिखा है अब कि ChandraShekhar अपने संपादक मित्र प्राण सभरवाल के घर पे थे, वहाँ मीडिया के लोग पहुँच गए। उन्होंने कहा कि क्या IndiraGandhi की गिरफ्तारी होने जा रही है? तो उन्होंने कहा ऐसा तो कुछ नहीं, लेकिन वो वहाँ से निकले सीधे मोरारजी के पास गए। मोरारजी से उन्होंने कहा कि क्या इस तरह के किसी उस पर विचार हो रहा है किसी काम पर? उन्होंने मोरारजी से कहा कि अगर ये ऐसा कुछ होने जा रहा है तो इसके परिणाम बहुत बुरे होंगे। मोरारजी ने कहा कि भाई बहुत से लोग हैं जो चाहते हैं कि इस तरह का कदम हो, IndiraGandhi को गिरफ्तार किया जाए। ChandraShekhar ने कहा कि ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए, ये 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 कदम जो है निहायत नासमझी का होगा और इसका पॉलिटिकल जो नुकसान है मोरारजी भाई आपको भुगतना पड़ेगा। इतना कह के वो चले आए। इससे पहले एक और घटना हुई थी, जैसे ही चुनाव के नतीजे आए थे उसके बाद लोकसभा चुनाव के नतीजे ChandraShekhar IndiraGandhi से मिलने गए। तो किताब में लिखा है कि जब ChandraShekhar पहुँचे IndiraGandhi के घर तो वहाँ जितने लोग थे कांग्रेस के और उनके समर्थक जो थे, उनको लगा कि जैसे कोई भूत आ गया हो। किसी को ये विश्वास ही नहीं हुआ कि ChandraShekhar जो है IndiraGandhi के घर अभी तुरंत चुनाव नतीजा आने के कुछ ही दिन बाद आ सकते हैं। वो गए सीधे IndiraGandhi से मिले, उनसे कहा कि आपने क्या सोचकर इमरजेंसी जैसा ऐसा घटिया काम किया। IndiraGandhi ने कहा कि मुझे मिसलीड किया गया। आर के धवन एक फ़ाइल लेकर आए, दिखाया कि ये ये देखिए इस तरह से लोगों ने लिखा था, ये था, जो भी था। बहरहाल इमरजेंसी के कदम की किसी भी तरह किसी किसी भी तर्क से जो है उसका समर्थन नहीं किया जा सकता। IndiraGandhi ने ChandraShekhar से कहा कि मैं बहुत डरी हुई हूँ, मैं अपने परिवार की सुरक्षा को लेकर डरी हुई हूँ। मुझे पता चला है कि मेरा सरकारी आवास खाली कराया जा रहा है और मेरी सुरक्षा विड्रॉ की जा रही है। ChandraShekhar कहते हैं कि मुझे देखकर बड़ा आश्चर्य हुआ कि जो अभी चार पाँच साल पहले तक जो नेता देश में दुर्गा और जाने क्या-क्या कहकर जिसको संबोधित किया जा रहा था, महिमा मंडित किया जा रहा था, वो इस तरह से डरी हुई। वहाँ से ChandraShekhar फिर मोरारजी के पास गए और कहा कि क्या इस तरह के किसी कदम पर विचार हो रहा है, IndiraGandhi का जो है आवास रद्द किया जा रहा है सरकारी और उनकी सुरक्षा विड्रॉ की जा रही है। मोरारजी ने कहा कि हाँ, आवास रद्द किया जा रहा है और वो एंटाइटल्ड नहीं है इसके लिए। ChandraShekhar ने कहा कि जाकिर हुसैन, ललित नारायण मिश्रा, जाकिर हुसैन, लाल बहादुर शास्त्री और ललित नारायण मिश्रा का परिवार अब भी सरकारी मकानों में रह रहा है।
तो मोरारजी ने ये नहीं कहा कि जो है हम IndiraGandhi का भी आवास रद्द नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि ये तीनों भी कैंसिल कर देते हैं। ChandraShekhar ने फिर समझाने की कोशिश की। आखिर में बहुत देर की कोशिश के बाद मोरारजी इस बात पर माने। उन्होंने कहा कि आप कह रहे हैं इसलिए IndiraGandhi से आवास खाली नहीं कराया जाएगा सरकारी, नहीं तो मैं तो खाली करा देता। गिरफ्तारी के बारे में उन्होंने कहा कि वो वो जो है CharanSingh ऐसा चाहते हैं। ChandraShekhar ने ये सब ये ये सब बात करने के बाद जब वो प्राण संभरवाल के यहाँ वाला वाक़या था और फिर जाके कहा था उन्होंने कि गिरफ्तारी नहीं होनी चाहिए, उसके बाद बॉम्बे चले गए। तो किताब में ये लिखा है कि वो उस दिन मुंबई में शरद पवार के घर पर रात का खाना खा रहे थे जब ये खबर आई IndiraGandhi की गिरफ्तारी होने जा रही। दूसरे दिन सुबह वो दिल्ली आ गए, एयरपोर्ट से सीधे मोरारजी भाई के यहाँ गए। अब आप देखिए, मोरारजी भाई ने कहा कि ये काम जो है वो गृह मंत्री ने किया है, यानी चौधरी CharanSingh ने किया है। फिर उन्होंने एडमिट किया कि हाँ, मैंने उन IndiraGandhi के खिलाफ जो शिकायतें हैं उनकी फ़ाइल देखी है। किन बातों का जिक्र किया शिकायत में कि आरपी गोयनका ग्रुप से 200 जीपें ली थी कांग्रेस के प्रचार के लिए और किसी विदेशी कंपनी को कोई कॉन्ट्रैक्ट दिलवाया था। इसके आधार पर, केवल इस शिकायत के आधार पर गिरफ्तारी हो रही थी। कोई तैयारी नहीं हुई, कोई केस नहीं बनाया गया, कोई कोई उसके लिए इन्वेस्टिगेशन नहीं किया गया। इतने कैजुअल तरीके से देश की पूर्व प्रधानमंत्री की गिरफ्तारी हो रही थी जिसका पॉलिटिकल फॉल आउट बहुत बड़ा होने वाला था। इसका विचार किए बिना, इसलिए कह रहा हूं कि कोई विजन नहीं था। अगर IndiraGandhi के खिलाफ एक्शन लेना ही था तो पचासों मामले हो सकते थे। उसकी, उसकी कायदे से जांच करके उसके बाद आरोप का जो है आधार बनाकर उनकी गिरफ्तारी हुई होती तो शायद वो जेल में रहती, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ क्योंकि चौधरी CharanSingh चाहते थे कि IndiraGandhi ने मुझे जेल भेजा तो उनको भी जेल भेजना है। ये, ये केवल इस विम पर जो है IndiraGandhi की गिरफ्तारी होनी थी। कोई केस बनता हो नहीं बनता हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अब अगले दिन मंत्रिमंडल की एक अनौपचारिक बैठक थी जिसमें पार्टी के अध्यक्ष ChandraShekhar को भी बुलाया गया था। वहाँ उन्होंने, उन्होंने देखा कि चौधरी CharanSingh बड़ी चिंता में है। थोड़ी देर के लिए बैठक से निकल गए, फिर लौट कर आए तो उनका चेहरा उतरा हुआ था और उन्होंने कहा, उनसे पूछा गया कि क्या हो गया, तो उन्होंने कहा कि मैंने अपने वकालत के जीवन में कभी ऐसा नहीं देखा। तो बात हुई कि हुआ क्या? हुआ ये कि IndiraGandhi को मजिस्ट्रेट ने ज़मानत के लिए भी नहीं कहा और रिहा कर दिया। तो ये जो सपना था चौधरी CharanSingh का कि जेल में रखना है IndiraGandhi को, ये सपना जो है मोरारजी भाई का भी था, जॉर्ज फर्नांडिस का भी था, वो पूरा नहीं हुआ। और पूरा नहीं हुआ तो इसलिए नहीं कि उनके खिलाफ कोई केस बन नहीं सकता था, इसलिए कि कोई केस बनाया नहीं गया, इसलिए कि गवर्नेंस के इतने गंभीर मुद्दे को, इतने गंभीर पॉलिटिकल मुद्दे को इतनी कैजुअली जो है लिया गया और चौधरी CharanSingh के इस एक कदम से IndiraGandhi की राजनीतिक वापसी का रास्ता खुल गया। जिस तरह से उन्होंने गिरफ्तारी के दौरान जो नाटक किया, जो जिस तरह से व्यवहार किया, रास्ते में उतरकर गाड़ी से बैठ गई, उसके बाद जो किया और उनकी रिहाई, उसने जो है उनको एक नई ऊर्जा दे दी, संजीवनी दे दी इस सरकार के खिलाफ लड़ने के लिए। और इस सरकार के पास IndiraGandhi से लड़ने का कोई समय नहीं था, कोई इच्छा शक्ति नहीं थी, केवल एक, एक, एक जो है ये इच्छा थी कि ऐसा हो जाए, सिर्फ एक विश थी, इसके अलावा कुछ नहीं, उसके लिए कुछ किया नहीं। दरअसल इस सरकार के नेता आपस में लड़ रहे थे और आपस में इतनी बुरी तरह से लड़ रहे थे कि छोटे बच्चों को भी शर्म आ जाए उनकी बातें सुनकर, जिस तरह से उनकी लड़ाइयाँ चल रही थी। तो जनता पार्टी की सरकार को ज़्यादा दिन चलना नहीं था। इतने बड़े मैंडेट को इस तरह से वेस्ट किया गया, इतने बड़े मैंडेट का, इतने बड़े जनादेश का, मैं तो कहता हूँ अपमान किया गया। भारत की पूरी राजनीति की दिशा बदल सकती थी अगर इन नेताओं ने अपनी क्षुद्र मानसिकता और अपनी महत्वाकांक्षा को थोड़ी देर के लिए किनारे रख दिया होता और देश के बारे में सोचा होता, डेमोक्रेसी के बारे में सोचा होता। लोगों का भरोसा उठ गया। तीन साल नहीं लगा, IndiraGandhi की वापसी हो गई पूरे बैंड बाजे के साथ। और इसके लिए इस देश की जनता, इस देश का मतदाता दोषी नहीं है, इसके लिए जनता पार्टी का जो शीर्ष नेतृत्व था वो दोषी था। उसकी जो महत्वाकांक्षा थी जिस तरह की और जिस तरह की लड़ाइयाँ थी आपस की, कोई जनता पार्टी के नेता के तौर पर काम करने को, सोचने को तैयार नहीं था। पार्टी बन गई थी, लेकिन सब अपने अपने घटक दल के नेता की तरह व्यवहार कर रहे थे। तो इसलिए इसलिए जो है मैं मानता हूं कि IndiraGandhi ने इमरजेंसी के दौरान जो किया वो अक्षम्य है। इमरजेंसी लगाना ये ऐसा पाप था जिसको कभी माफ़ नहीं किया जाना चाहिए। लेकिन जनता पार्टी के नेताओं ने भी जो किया सतहत्तर से अस्सी के बीच में, वो भी किसी तरह से माफ़ी के काबिल नहीं है। इसलिए यही वजह है कि फिर से खड़ा होने में विपक्ष को इतना लंबा समय लगा, विपक्ष की क्रेडिबिलिटी कांग्रेस के खिलाफ बनने में इतना लंबा समय लगा। लेकिन वो भी 89 में हुआ तो वो भी जो है देर तक टिक नहीं पाया। फिर कारण वही था, सत्ता में देखिए, सत्ता जो है अगर, अगर बहुत से घटक हैं, बहुत से लोग हैं, तो जब तक सत्ता का बंटवारा आप न्यायपूर्ण ढंग से नहीं करेंगे तब तक ये नहीं चल सकता है। ये नहीं हो सकता कि सत्ता मिले सबके कारण और कुछ लोग जो है उसको एंजॉय करें सिर्फ।
तो ये ये 89 में भी हुआ। 89 में भी मुझे बहुत अच्छी तरह से याद है कि मधु लिमये ने कहा था कि अगर वीपी सिंह अपनी सरकार में बीजेपी और लेफ्ट को शामिल नहीं करेंगे तो ये सरकार ज़्यादा दिन नहीं चलने वाली है, और वही हुआ। तो उसके उसके बाद आप देखिए देश को इंतज़ार करना पड़ा पूर्ण बहुमत की सरकार के लिए 1977 के बाद, किसी गैर कांग्रेसी पूर्ण बहुमत की सरकार के लिए 2014 में मोदी का इंतज़ार करना पड़ा। और आप देखिए फ़र्क किस तरह से मोदी ने पाँच साल चलाया, अब दूसरा कार्यकाल भी आधा बीत रहा है। तो जब आप देश के लिए सोचते हैं, जब आप समाज के लिए सोचते हैं, जब आप निस्वार्थ भाव से सोचते हैं, जब आपका कोई वेस्टेड इंटरेस्ट नहीं होता है, तब आप इस तरह से काम करते हैं। तो पद से बड़े होने वाले नेता तो देश में बहुत मिल जाएंगे, लेकिन कद से बड़े होने वाले नेता बड़े बिरले मिलते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के रूप में देश को एक ऐसा नेता मिला है जो कद में बहुत बड़ा है, पद उसके सामने छोटा लगता है। तो आज के अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।